आप इस विशेष टिप्पणी पे सर?
मैं कुछ नहीं कहूँगा।
सेल्फिश नहीं ना हो। ये लोग सेल्फिश लोग हैं, मेरी हेल्प बिल्कुल भी नहीं करते। चल रहा है आज कंपटीशन, वो चार और मैं एक। Hey guys, good morning, welcome back to my new another fresh vlog. तो गाइस अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, अगर फेसबुक पेज पर वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ पेज को फॉलो कर देना। और पेज पे तो मैं दो तीन दिन से वीडियो नहीं डाल रहा हूँ। एक्चुअली क्या होता है, सीन के डाटा जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है, दो ढाई जी बी दिन का मिलता है मुझे, तो वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है, इसलिए मैं डाल नहीं पाता हूँ, तो सॉरी। तो कल के व्लॉग का ना सर था ना पैर था, फिर भी आप लोगों ने प्यार दिखाया, थैंक यू सो मच प्यार दिखाने के लिए। तो आज के व्लॉग की शुरुआत रूम से ही हो रही है। अभी अभी हम निकल रहे हैं, छः बज रहे हैं सुबह के और हम लोग निकल रहे हैं। सहरी खा के मतलब सो गए थे फ़िलहाल, तो आंखों में अभी भी नींद भरी हुई है। तो गाड़ी भी आ चुकी है, निकलते हैं। यहाँ से पाइप वगैरह लोड करनी है, वो करके तो सीधा सीधा जाना है काम में। तो बारह एक बजे तक काम ख़त्म करके फिर वापस भी आना है। तो फिर आज तो मेरी टर्न भी नहीं है खाना बनाने के लिए, आज कोई मस्ती करेंगे। तो चलो फ़िलहाल निकलते हैं, गाड़ी लोड करते हैं और उसके बाद निकलते हैं यहाँ से फुल पावर। Let's go. अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, गाड़ी वगैरह लोड हो चुकी है और अभी हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से फुल पावर। अभी गाड़ी मोड़ काट रही थी, तो चलो फ़िलहाल निकलते हैं जल्दी जल्दी, वहाँ पे जाके कहाँ पेलते हैं, रास्ते में एंजॉय करते हैं। तो चलो फ़िलहाल गाइस रास्ते में जो भी चीज़ें होंगी वो चीज़ सारी चीज़ें रास्ते में आज करेंगे हम। तो मैं पूरी की पूरी कोशिश करता हूँ आपको इंटरटेन करवाते ही करवाने की। आप होते हो या नहीं होते हो वो चीज़ आप देख लेना कि क्या होता है। बस आपके एक लाइक से ना मूड चेंज हो जाता है, कमेंट की तो बात अलग है। तो लेट्स गो। तो फाइनली गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं काम में। तो अभी निकलते हैं फुल पावर। बंदा मेरी जैकेट पहन के आ गया, वाह मैं तो फ़कीर आदमी हूँ यार, मेरी जैकेट लेके आ गया। हम तो झोला लेके चल पड़ेंगे, हमारा क्या है, हमारा तो कुछ भी नहीं है। तो चलो फिलहाल दबा के हम लोग काम करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। तो लेट्स गो। तो गाइस काम बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा है और हमारे बीच चल रहा है आज कंपटीशन, वो चार और मैं एक, और बहुत बुरा कंडीशन चल रहा है। मैं दिखाता हूँ आपको कि मतलब कितना ख़तरनाक कंपटीशन हो रहा है हमारे बीच में, और ख़ुद पर भरोसा होना चाहिए कि मैंने उनको जीतने नहीं देना है और वो चीज़ इंशाल्लाह हो ही जाएगी। और मेरा पसीना देख रहे हो आप, ये देख लो कितना ख़तरनाक पसीना आ रहा है मुझे। और मैं दिखाता हूँ आपको कंपटीशन कौन सा हो रहा है हमारे बीच। तो लेट्स गो। वो सामने गाइस वहाँ से कलवट वो रहा, वहाँ से लेकर के मुझे पता कहाँ तक जाना है, जहाँ पे सामने पाइप पड़ी हुई है वहाँ तक। मुझे करनी है अकेले ने कटाई, और वो लोग चार हैं और मैं अकेला। तो वो लोग कहीं पीछे हैं अभी, उन लोग को मतलब वो लोग एक पाइप जोड़ेंगे और बीस फीट दूर आ जाएंगे। और सोच लो मुझे तो दो सौ कुछ फीट खोदना है, खोदना है। तो पहले मैं अभी तक मैं यहाँ पहुँचा हूँ, वहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो थोड़ा सा रेस्ट किया मैंने। तो मुझे अभी यहाँ से शुरू करना है फिर से वापसी, वो दीवार से होते हुए सीधा सामने जो पाइप पड़ी हुई है वहाँ तक। तो पहले फ़िलहाल मैं अपना कंपटीशन कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको कि कितना टाइम में हो गया और उन लोग का क्या सीन है। तो अभी मैं टाइम बता दूँ आपको, तो अभी बज रहे हैं आठ बजकर बत्तीस मिनट, यानी एट थर्टी टू। तो शुरू करते हैं और फिर मिलते हैं एंड पे।
Check, check it out. Check, check, check it out.
तो अल्हम्दुलिल्लाह गाइस आधा कंपटीशन जो था कंप्लीट हो चुका। तो मैं बहुत टाइम से सोच रहा था कि मुझे ये लोग कोई चैलेंज क्यों नहीं देते हैं। जब से मेरा शोल्डर फ्रैक्चर हुआ था तब से कोई चैलेंज नहीं हुआ था आज तक, और आज हो गया। आज मैं भी चाहता था कि मुझे कोई चैलेंज मिले, तो बस बातों ही बातों में मैंने इन लोग को बोल दिया कि मुझे चैलेंज चाहिए, तो इन लोग ने दे दिया। तो मैंने आधा कंप्लीट कर लिया। अभी मैं फ़िलहाल दस मिनट के लिए रेस्ट करता हूँ, तो फिर जो आधा बचा है वो भी कंप्लीट कर देता हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि खुद पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आई कैन डू इट. तो ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर आप हंड्रेड टू हंड्रेड दोगे ना तो हारने का सवाल तो क्या, दुनिया हरा ही नहीं सकती यार ऊपर वाले के सिवा। तो आपका भाई तो वैसे भी शेर है, पसीना देख रहे हो, ये हालत देख लो, क्योंकि शेर का शिकार करने के लिए ना यमराज को खुद आना पड़ता है। तो चलो फ़िलहाल मैं रेस्ट कर लेता हूँ, तो उसके बाद में आधा कंपटीशन जो है वो कंप्लीट करके आपसे फिर से बातें करेंगे। तो गाइज आधा मेरा कंपटीशन कंप्लीट हो गया, बट मैं इन लोग के लिए दो पाइपें लेके आया वहाँ से, क्योंकि मुझे अपना ट्राइपॉड लेके जाना है। तो अभी इन लोग ने ना कहानी में अलग ही ट्विस्ट लाया, बोला आठ सौ रुपये दिहाड़ी बनानी है। ये लोग कंपटीशन को मतलब और ज़्यादा टफ बना रहे हैं, और आपका भाई हार मानने वालों में से नहीं है। ये देखो चाचा, तो आपका भाई हार मानने वालों में से नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी हार नहीं मानेंगे। तो चलो फ़िलहाल ट्राईपोड लेके आते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। इसमें अपना ट्राईपोड लेके आ चुका हूँ। ये लोग अभी यहाँ तक पहुँचे हैं, अभी इन लोग को बहुत दूर है मेरे तक पहुँचना, मैं तो बहुत दूर हूँ इनसे। तो चलो फ़िलहाल मैं अपना कंपटीशन कंप्लीट कर, अपना चैलेंज जो है वो कंप्लीट कर देता हूँ। तो सर देखो सर, चैलेंज जो है वो हो जाएगा सर। सर क्या हो रहा है सर? तो उसकी टांगें तोड़ रहा है। गाइज अभी मैं पहुंच चुका हूं अपने जगह पे और जहां पे मेरा काम है, और मैं अपना जो है ये क्या बोलते हैं चैलेंज जल्दी जल्दी कंप्लीट करता हूँ। मैं दिखाता हूँ आपको, मैं ना यहाँ तक पहुँच चुका हूँ, इस जगह तक, और मुझे जाना है आगे। सामने पाइप दिख रही होगी आपको, वहाँ पे धूप लग रही है। वहाँ पे लगभग अभी मुझे कोई सौ फीट के आसपास है और लगभग डेढ़ सौ फीट तो मैं खोद चुका हूँ ऑलरेडी। और इन लोग ने ना चैलेंज बढ़ा दिया है, कह रहे हैं थोड़ा आगे तक जाना है। तो चलो मैं भी तो हम्म, मैं कौन सा मानूंगा इनको, मैंने थोड़ा थोड़ा खोद के निकल जाना है, बाकी बाद में खोदते रहेंगे। तो लेट्स गो, शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस अपना चैलेंज मैं कंप्लीट कर चुका हूँ और मुझे बचा है वहाँ पे लगभग दस फीट खोदने को, तो वो तो पाँच मिनट का काम है। अभी ये लोग ना यहाँ भी नहीं पहुँचे हैं, जहाँ से मैंने शुरू किया था वहाँ भी नहीं पहुँचे हैं ये लोग। ये चार, मैं अकेला, वाह मज़ा आ रहा है। तो मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था मुझे चैलेंज दे, चैलेंज दे, चैलेंज दे, ये दे नहीं रहे थे, आज दे भी दिया। हाँ करो शुरू, शाबाश। ये हमारा हेड मिस्त्री है चाचा जी। हेलो गाइस। <laughs> तो अल्हम्दुलिल्लाह गाइस काम वगैरह कंप्लीट हो चुका है और अभी हम लोग निकल रहे हैं रूम के लिए। लगभग चार बज रहे हैं, तो फ़िलहाल निकलते हैं सीधा सीधा रूम के लिए। रास्ते में जाके मिलते हैं। कल तो हम क्रॉस कंट्री में घुस गए थे जंगल में, तो आज तो जंगल में नहीं जाएंगे। और जो आज कंपटीशन हुआ ना गाइस सुबह सुबह, उसने तो मेरी वाट लगा दी, पूरी की पूरी वाट लगा दी मेरी। कसम से सच बता रहा हूँ, बहुत हालत ख़राब हुई है मेरी, पसीना देख रहे हो मुझे। और वो तो मैंने दिन में ही ख़त्म कर दिया था, तो उसके बाद मैंने सोचा चलो अब क्या करना, क्या झगड़ना, तो चलो फ़िलहाल निकलते हैं हम फुल पावर, हाथ पैर धोते हैं, सर वगैरह धोते हैं, नहाते हैं, फिर उसके बाद जो भी चीज़ें उनकी बात करते हैं। तो फाइनली गाइस हम पहुँचे कुछ इस तरह की जगह पे और ये हमारी टीम पूरी की पूरी, वाह बेटा मौज कर दी। एक बंदा आगे जा रहा है। और आज इन लोगों ने ना जो कंपटीशन दिया था ना मुझे, उसने बहुत थका दिया है। तो बाकी वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा ठोको, कमेंट ठोको, क्योंकि मुझे आप सबका प्यार चाहिए। आपका भाई जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा दो। तो चलो फ़िलहाल निकलते हैं, हाथ पैर धोने को हैं, सर धोएंगे। ये देखो हाथों की हालत। बाकी मैं अपना बैग तो साथ में ही ले आता हूँ, इसमें ट्राईपोड रखता हूँ मैं और साथ में सॉप वगैरह ब्रश वगैरह रखता हूँ, क्योंकि कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। आजकल तो ब्रश नहीं करते हम, क्योंकि रोज़े चल रहे हैं। तो बाकी सुबह सुबह कर लेते हैं ब्रश, ऐसा नहीं करते नहीं है, सुबह सुबह करते हैं मॉर्निंग में, मतलब सहरी के टाइम पे मैं कर लेता हूँ या तो अफ्तारी के बाद कर लेता हूँ। तो बाकी सौंफ वगैरह रखता हूँ साथ में हमेशा, नहाना कहीं भी पड़ सकता है, मुंह वगैरह हाथ मुँह कहीं भी धो सकते हैं। तो बाकी मेरा चश्मा है, तो बर्ड थे रहते थे वो तो रख दिया है रूम पे। तो चलो गाइस फिलहाल निकलते हैं फुल पावर दबा के। ये रहे शबीर काका, ये देखो मेरे साथ में शबीर काका, हाय हाय बोलो। तो चलो गाइस फिलहाल निकलते हैं। तो शबीर काका कुछ कहना चाहता है, सर क्या कहना चाहते हो आप इस विशेष टिप्पणी पे? हम्म तो वन कहने क्या विशेष टिप्पणी पे ठन कुछ कहना चाहते हो आप इस विशेष टिप्पणी पे सर?
मैं कुछ नहीं कहूँगा, आप ही कहो।
क्या बता दीजिएगा सर। तो गाइज ये बताना नहीं चाहते कुछ विशेष टिप्पणी पे, पर्सनली ऑफ कैमरा बता देंगे मुझे, जो भी होगा मैं आपके साथ बता दूंगा। तो लेट्स गो। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस रूम पे पहुंचने वाले हैं, दो मिनट और लग जाएंगे रूम तक। तो फ़िलहाल आज बहुत मज़ा आ गया व्लॉग करने में भी, और जो चैलेंज मिला था ना उसने तो मेरी वाट लगा दी पूरी की पूरी। तो अभी बनाते हैं खाना, आज साहब की टर्न है खाना बनाने की, कल पूरे दिन मैंने ही बनाया था, तो आज ये लोग बनाएंगे खाना और मैं मज़े से बैठूंगा। मैं थोड़ी बहुत इनकी हेल्प कर दूंगा क्योंकि मैं सेल्फिश नहीं ना हूँ, ये लोग सेल्फिश लोग हैं, मेरी हेल्प बिल्कुल भी नहीं करते। हाँ जी अंकल जी, हाँ ये देखो अंकल जी कह रहे हैं थोड़ी ज़्यादा हेल्प कर देना इन लोगों की, तो कर देंगे अंकल जी, कोई बात नहीं। हाँ तो बाकी फ़िलहाल निकलते हैं जल्दी जल्दी, खाना वगैरह बनाते हैं क्योंकि भयानक भूख लगी है। तो फ़िलहाल लेट्स गो। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस इफ्तारी वगैरह हो चुकी है, दिल को सुकून आ गया है। तो मुझे आज का व्लॉग अभी एंड करना पड़ेगा। आई होप आपको किसी भी रीज़न से आज का व्लॉग पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कल के व्लॉग में, तब तक के लिए मस्त रहो, स्वस्थ रहो, खुश रहो, खाते रहो, पीते रहो और हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और मुझे प्यार देते रहो। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं कल।